देश भर में डिजिटल इंडिया के तहट बैंकों की कतारों को कम करने के प्रयास किये जा रहे है वहीं दूसरी और नौनी बजार में लगे दो बैंकों के एटियमों में पैसा न होने के चलते लोगों को भारी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है लोगों का कहना है कि नौनी वह इसके आसपास जहां कई शेक्षनिक संस्तान वह वीश्व विद्याले होने चलते बैंकों द्वारा एटियमों की सुविदा दी गई है मगर अधिकतर समय ये एटियम खाली रहते हैं ऐसे यहां पड़ रहे चातर चात्राओं वह अन्य लोगों को भारी परिशानी जहल नी पड़ रही है और दोनों एटियमों में पैसा ना होने के चलते कई किलोमीटर दूर के एटियमों में पैसा निकालने जाना पड़ रहा है इन एटियमों के भरोसे रहने वाले लोगों ने मांग की है कि कई दिनों तक खाली पड़े रहने वाले इन एटियमों में सुचारू रूप से पैसा डाला जाए जिससे आम जनता को पैसो के किलत ना जहननी पड़े चार-पांच दिनों से इस एटियम में कैश नहीं है असाथ में ही यूको बैंक का एटियम है उसमें भी कैश की उपलब्दी नहीं है और इंस्टेंट पैसे के लिए हमारे को इदर उदर भागना पड़ता है ओजगाड यहां से 5-6 किलो मेटर है कई बार उदर भी कैश की एटियम के अंदर जो है कैश की अवेलेबिल्टी होनी चाहिए जबकि डिजिटल इंडिया के तैज जो है बैंकों की लाइन कम करने के लिए स्ट्रेस किया जा रहा है बट एटियम्स आर ऑलवेज एमटी कभी भी इसमें कैश उपलब्द नहीं होता है वहीं एटियम से पै पैसा नहीं है और यहां से उतना ही दूर जाना पड़ता है वारे परे इसले एक इसी को भी पैसे के जूरूत पड़ती है तो दोनों वहीं गौरव ठाकुन ने बताया कि वे पिछले कई दिनों से यहां पैसा निकालने आ रहे हैं मगर इन एटियमों में पैसा ही नहीं है जिसके चलते लोगों को यहां से 15 किलोमेटर दूर सोलन शहर जाना पड़ता है हम आगरहे करते हैं कि अधिकारी जल्दी से जल्दी इ विकास की रिपोर्ट करते हैं